चने की गुगनी या चने की सबजी कुछ भी कह लिजए स्वाधिष्ट चने की सबजी सबसे पहले एक कुकर में भिगोई हुए चने नमक और पानी को इसको उबलने के लिए डाल देंगे और एक ब्लेंडर में ग्लैसन लॉंग हरी मिर्च और जीरा फिर इसमें काली मिर्च और प्याज कुटी वी यद्रक और पानी डालकर इसका एक अच्छा पेश्ट बना लेंगे अब कराए में तेल ले लेंगे इसमें जीरा और प्याज डालकर इसको सुना रहा होने तक भून लेंगे इसमें पिसे हुए मसाले डाल देंगे हल्दी पॉडर, लाल मिर्च पॉडर, नमक, मीट मसाला पॉडर इसको डालके मसालों को अच्छी तरह भून लेंगे अब हमारे चने पक चुके हैं इसको चमनी से पानी को निकाल लेंगे, चने को धो लेंगे और उसके बाद इस चने को हम भूक मसाले में डाल देंगे, इसे अच्छी तरह मिलाएंगे, इसमें पानी डालकर, कुछ देल इसको उबालेंगे, और लास्ट में गरम मसाला पॉडर, कस्मीरी लाल मिट्स पॉडर, और धनिय पत्ता, हमारा चने की सबजी तयार है, थैंक झाल